है गाइस वाट्स अब कैसे हैं आप सब लोग और इन दिस वीडियो विल बी टॉकिंग अबाउट वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक काफी दिनों से मैं सोच रहा था इस चीज को रिकॉर्ट करूं बट ड्यू तो सम रीजिंज आ वस नॉट अबल तो दू दाट अंड मेनी सबसे पहले तो मैं आप लोगों से यह कहना चाहूंगा कि इस वीडियो को जादा जादा शेयर करें अगर आप अपने दोस्तों की मदद करना चाहते हैं तो इसे जरूर शेयर करें और हो सके तो इसे लाइक भी करें बिकॉस ट्रेली मोटिवेट्स में लॉट तो क्रियेट अपने अपने लुट जादा जाएं और उसे अगर देखा जाए उनका निचोड तो वो एक ही चीज है स्टूड़न परिशान है स्टूड़न से पढ़ाई नहीं हो रही प्रॉब्लम यही है लेकिन उसको अलग-अलग तरीके से स्टूड़न जो है वो डिस्क्राइब करता है जो हमें भेजता है अलग-अलग तरीके से स्टूड़न को सबसे बड़ी प्रॉब्लम अभी इस पॉइंट ऑफ टाइम पे सर एक्जाम कब होंगे और क्या होंगे भी अभी सटेंट में तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम तो अभी आप लोग की यही चल रही है दूसरी प् कुछ लोग है तो पढ़ते ही नहीं है उनको तो प्रॉब्लम ही नहीं है जो पढ़ने लगते हैं उनको लगता है पढ़ा ही नहीं हो रही तो उनको यह प्रॉब्लम है कि सर पढ़ा ही नहीं होती जो बच्चे पढ़ते हैं उनको यह प्रॉब्लम है कि सर याद नहीं होता जो हम पढ़ते हैं वो याद ही नहीं होता हमारे को, हम भूल जा रहे हैं बार बार, फिर कुछ बच्चें हैं जो थोड़ा बहुत याद कर लेते हैं, वो और दुखी हैं, वो कहते हैं कि सर हमारा timetable फॉलो नहीं होता, अब क्या करने बताओ, दुविधा सबकी अलग-अलग लेवल पर जाकर के है एक्जाम कब होंगे ये common problem है जो अभी market में चल रही है उसके बाद बच्चों की problem बड़ी विचित्र बड़ी अजीब उसने good morning नहीं बोला या उन्होंने good morning नहीं कहा हमसे ठीक है वो बोलती नहीं मुझसे वो बोलता नहीं मुझसे आज उनसे बात नहीं होई अब कुछ बच्चों को ये भी problem है कि सर गोल गप्पह खाये होँए कितने दिन ओगए बहुत दिन होगए हमने गोल गप्पह नहीं खाये हमने पपड़ी चाट नहीं खाया हमने मोमोज नहीं खाये यह अलग दिक्कत है यह आग है बेसिकली आपके अंदर जो है आग है तो आप क्रोनोलोजी को समझ यह सर यह आग है और आग जब होती है तो फिर उसमें घी भी डालने वाले लोग आ जाते हैं अब इसमें घी कौन आग तो आपके अंदर सब के अंदर लगी हुई है एक्जाम कब होंगे पढ़ाई नहीं होती गुड मॉर्निंग नहीं बोला खाना नहीं पूछा पानी नहीं पूछा गुलकप्पे नहीं खाये मोमोज नहीं खाये अब इसमें घी का काम कौन कर रहा है इसमें घी का काम कर सर आपका Twitter सबसे ज़्यादा आज इस hashtag को trending करवा दो आज हम ये करेंगे आज हम वो करेंगे आज hashtag जै माता दी आज hashtag जै कुछ भी ठीक है कभी किसी की जै कभी किसी की विजय कभी किसी की पराज है whatever it is going on Twitter day in day out राइट लगे हुए हैं लोग लगे हुए हैं student आज इसको trending करवा आइसी आई ने FAQs release करके उसके ओपर लोग देदनादन इसमें ये कमी है इसमें वो कमी है इसमें ये कमी है इसमें ये नी बोला इसमें वो नी बोला उसके बाद इन्होंने window और extend कर दी दिक्कत और बढ़ा दी ठीक है आँग लगी हुई थी उसमें घी और डाल दिया फिर इने ये किया मास लगा के different colors के गूमने तो आप खेर जादा जाते नहीं लोग उसके बाद आपके जीवन में जो आपके प्यारे-प्यारे दोस्त हैं प्यारे-प्यारे सखा हैं सहेलिया हैं वो क्योंकि आपको तो पता ही है हर एक friend जो है बहुत जरूरी होता है डैश लगा जालने का काम relative भी करते हैं क्योंकि दुनिया में तीन तरह के लोग ही होते हैं positive, negative और relative तो यह relative हर जगे आ जाते हैं और positive, negative होते तो शायद दुनिया बढ़िया चल रही थी लेकिन relative आ गए तो balance बिगड़ गया तो यह सब चीजे घी हैं तो आपको chronology समझने हैं कि तुमार अग है यह सारे घी वाले factor हैं अगर आप समझदार हो बुद्धी जीवी हो अगर तुमारे अंदर थोड़ा सा भी दिमाग है तो क्या करोगे जहां पर आग लग रही है वहां पर घी और डालोगे या घी को हटाओगे यानि इन सब चीजों को अपनी जिन्दगी से दूर ह अब यह होता नहीं है इतने आसानी से तो सर सल्यूशन क्या है इसका सल्यूशन क्या है सर आप प्रॉब्लम तो आपने बता दिया आग लग रही है आपने बता दिया यह घी है अब करें तो करें क्या बोले तो बोले क्या क्या बोले सर क्या करें बताओ आप सल्यूशन बता पास है, ना किसी और दुनिया में किसी वैद के पास है, इसका solution आपके अंदर है, क्या बात करे हो sir, कैसे करना पड़ेगा हमारे को यह, आपको सोचना होगा, you have to think of the reason sir and ma'am, why you started, आप क्यों आये थे CA course में, क्यों, यह सवाल कई बार अपने आप से पूछे, और इस सवाल को अपने सामने लगा करके रख दीजिए, कि why I started this journey, मैं इस course को करने क्यों आया था, या क्यों आई थी, मेरे उस समय मेरे दिमाग में क्या सपने थे, क्या मेरी ड्रीम्स थी, क्या मेरी अस्पिरेशन थी, क्या मेरा मोटिवेशन था, उस टाइम पे, जब मैंने इस course का फॉर् आपको कोई juice पीने की ज़रूरत नहीं है, आपको कोई glucose पीने की ज़रूरत नहीं है, अगर आपके दिमाग में ये चीज़ clear है, कि आपने ये journey को start क्यों किया है, then I am telling you, nobody, मैं वापस से बोलता हूँ, nobody on this planet, planet तो छोटा हो गया, in this universe, will be able to stop you sir and ma'am, मैं वापस से बोलता हू कि अगर आपके दिमाग में ये चीज़ clear है, कि मैंने ये चीज़ क्यों start की थी, और जब तक मैं उस चीज़ को प्राप्त नहीं कर लेता, until and unless I will achieve my goal, why I started it, मैं नहीं रुकूंगा, तो मैं आपको बता दे रहाँ सर, इस दुनिया में तो क्या, इस ब्रह्मांड में, इस universe मे ऐसा कोई चीज़ नहीं है, जो आपको आपके गोल तक पहुँचने से रोक सकती है, आपको अपने आपको वापस से समझाना पड़ेगा सर, why you started this, why you started, मैं आपसे कुछ और hacks भी यापे शेयर करना चाहता हूं, जो अगर आप follow करेंगे, then it will you know, really help you a lot in enhancing the process of getting back into your work, everyday जो आपका daily routine है, उसमें आप वापस जल्दी से आ सकें, अपनी पढ़ाई को वापस से शुरू कर सकें, आगे बढ़ सकें, सबसे पहला जो hack है, वो यह है, आपको अपनी आखे बंद करनी है, और आपको अपनी breathing, आप सांस ले रहे हैं, अंदर जा रहे हैं, बाहर आ रहे हैं, उस पे आपको concentrate करना है, और अगर आप यह एक बार करके देखेगा, आपको खुछ समझ में आ जाएगा, यह चीज कितनी beautiful है, और इससे आपको क्या चीज का realization होता है, that you are living, that you are alive, and when you are alive, you have all the energy to do whatever you think of doing, right, दूसरी चीज जो आप कर सकते हैं, जिनको लगता है कि हम बहुत time waste करते हैं, वो एक काम करिएगा, घड़ी को, किसी भी घड़ी को, जो दिवार पे लगी है, या जो आपकी wrist watch है, उसके अंदर minute hand होता है, उसको आप जितना देर तक देख सकते हो, right, आप देखना, आप देखते रहना उसे, minute hand को आपको continuously देखना है, और जितना देर तक आ अपने आप realize होंगी चीजें, अगर आप consciously उसको देखेंगे, minute hand को आगे बढ़ते हुए, आपको चीजें realize होंगी, and मैं बता रहा हूँ, आप जल्दी से अपने काम पे वापस आ जाएंगे, right, थोड़ी बहुत चॉकलेट खाना शुरू कर दो, right, थोड़ी चॉकलेट खा रहता है, और आप अच्छे से उसकी productivity को enhance करके काम कर सकते हो, right, उसके अलावा, जो लोग effectiveness लाना चाहते हैं अपने काम में, I would request all of you कि आप अपने दिन को प्लान करने से अच्छा है, अपने हर घंटे को प्लान करें, और उसके बाद उसको analyze करें कि इस घंटे में मैंने क्या किया, फिर इस घंटे में मैंने क्या किया, ठीक है, इससे आपका जो productivity है वो बहुत जादा increase हो जाएगा, next thing that you can do is surround yourself with positive people, sir and ma'am, and stay away from social media, facebook पे जो photo है sir, वो उसके happy moment की photo है, instagram पे जो photo है वो उसका असली चहरा नहीं है, right, जो status whatsapp के उपर है, वो असली चहरा नहीं है, ध्यान रखिये इस बात को, people only share the things they make them happy, okay, that make them happy, right, जो उनकी happy moments है, वहीं वो चीज़े महाँ पे share होती है, तो हर कोई उतना खुश नहीं होता जितना वो social media पे दिखता है, right, surround yourself with positive people, जो लोग आपको motivate कर सकते हैं, जो आपको अच्छी बाते कह सकते हैं, उन लोगों के साथ रहिए ठीक है, friends को limit करिये, उनसे बात करना कम करिये, family के साथ time spend करना शुरू करिये, and the last and the most important thing, tell yourself that yes, I can, yes, I can, and I'm telling you, if you start telling this to yourself, you are halfway done, आपका आधी जंग जो है, आपने यहाँ पे ही जीत ली है, yes, I can, yes, I can, and I'm telling you, that positive affirmations have a very, very, very strong power to make you achieve your goals in life, and I'm telling you, write it down, somewhere in front of you, wherever you sit for studying, or wherever is your living area, write it down, the best is yet to come, sir and ma'am, the best is yet to come, have patience, have faith, I'm telling you, you people are so awesome, and in days to come, you are going to rock, you are going to rock, definitely you are going to rock, right, last में, एक कोटेशन से end करना चाहूंगा, that difficult roads often lead to beautiful destinations, मुझे पता है, यह सब चीज़े करना इतना आसान नहीं है, right, just sitting and telling people to do this is very easy, okay, लेकिन जब आप इन चीज़ों को करेंगे, right, मुझे पता है, एक दिन दर्द होगा, दूसरे दिन पेन होगा, but no pain, no gain, sir and ma'am, right, practice करिये, slowly, gradually achieve करने की कोशिश करिये, एक momentum बनाने की कोशिश करिये, उसे maintain करने की कोशिश करिये, I am telling you, you are going to rock in days to come and you people are so awesome, difficult है, लेकिन आप याद रखिये इस बात को, जो इसका result है, वो बहुत ज़्यादा beautiful होने वाला है, thank you so much, have an awesome day, enjoy.